धनिवाद अध्यक्ष जी चार गंटे वे अभी स्टेंडी कमीटी में लड़के आ रहा हूँ तो एक अच्छा है कि छेतर के जनता के लिए मैं बोलूँगा जब ये संबिधान बना अध्यक्ष महदे तो उस वक्त ये था कि रिजर्वेषन किस तरह के लोगों को मिलेगा और सिडूल कास्ट और सिडूल ट्राइब को रिज़र्वेषन मिले ये Конस्टिचुेंट एसेमभली का खुला मत था उसी में डो इस्क्रिमनेशन वे सर डिस्क्रिमिनेशन यह हुआ कि जो सिडूल कास जिदी अपना धर्म परिवर्तन कर लेगा तो रिजर्वेशन उसको नहीं मिलेगा लेकिन सिडूल ट्राइब के लिए कहा गया कि चुकि उनका रहान सहान कल्चर आचार वेभार अलग है इस कारण से सिडूल ट्राइब को उसमें एक रिप्राइब दे गया उसको एक रिजन दे दिया गया लेकिन जारखंड की स्थिती यह है सर कि 47 में 26% 27% के आसपास हमारे यहां अधिवासी है और उस वक्त मातर 3% लोग 26% में से मातर 3% लोग जो है उस वक्त क्रिश्चन थे धर्मांतरन जो है केवल 3% वा था और धर्मांतरन करने का भी एक कानून 1937 में बना था जो ये कहता था कि धर्मांतरन यदी होगा कोई यदी अपना धर्म परिवर्दन करना चाहता है तो उसमें को अब्जिक्शन नहीं है लेकिन कलक्टर के साथ, दियम के साथ उसको जानकारी होना चीए और धर्मांतरन होना चीए लेकिन सार आज इस्थिती यहती है कि उस 26 परसेंट आदिवासी में से 20 परसेंट लोग लगवग लगवग आप समझे कि डेड़ करोड के आसपास लोग जो है उन्होंने अपना धर्मांतरन कर लिया है और धर्मांतरन करने से उनका पूरा कल्चर बदल गया और धर्मांतरन करने वाले लोग उनको सैक्षिनिक तौर पर समाजिक तौर पर और विशेस आर्षिक तौर पर जो है प्रभावित करके धर्मांतरन करा रहे है इसलिए मेरा आप से आगरह है कि जब Constituent Assembly में डिवेट हुआ और उस वक्त हमारे Four Fathers ने जब कहा कि यदि इस तरह का सिचुएशन होगा तो सिडूल ट्राइब को भी सिडूल कास्ट की तरह धर्म परिवर्तन के बाद रिजर्वेशन नहीं मिलेगा मेरा भारत सरकार से आपके माध्यम से आगरह है कि सिडूल कास्ट की तरह सिडूल ट्राइब को भी धर्मांतरन के बाद रिजर्वेशन का अधिकार नहीं मिलना चाहिए जिसके कारण हम धर्मांतरन पर रोक लगा पाए